नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek भारद्वाज। आप देख रहे हैं हमारे चैनल Technologywithvivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं, हमने कल एक वीडियो बनाया था mutual fund की सीरीज़ में, और CAMS की website पर जाकर आप किस तरीके से पूरे mutual fund का डेटा निकाल सकते हैं और साल भर जो फाइनेंशियल ईयर होता है उसमें आपने कितना इन्वेस्ट किया, कितना आपको profit हुआ, कितना loss हुआ, उसकी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। आज दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं, आपको ये website लॉगिन कर लेनी है। इसके बाद हम एम एफ इन्वेस्टर्स पर आ जाते हैं। यहाँ आने के बाद आपको जो है दोस्तों करना क्या है, आपको आ, चलना है स्टेटमेंट वाले ऑप्शन पर। जैसे ही आप यहाँ पर आएंगे, ये देखिए आपको मिल गया है। मैं अब आज आपको ये दिखाने वाला हूँ, अगर कंसोलिडेटेड आपको व्यू देखना है आपके mutual fund की होल्डिंग्स का अक्रॉस ऑल आर टी एस, मतलब कि ये CAMS और के फिनटेक जो भी इनको हैंडल करते हैं सभी mutual funds को, उनकी डिटेल के लिए हमें यहाँ पर आना है। और सिंपल सा आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है summary, only balance and valuation, या आप डिटेल चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आज की डेट तक एज ऑन समरी चाहता हूँ। और विदाउट ज़ीरो बैलेंस फोलियोज, मतलब जिनमें ज़ीरो बैलेंस होगा वो फोलियो मुझे नहीं चाहिए। Then मैं यहाँ पर जो है अपनी ईमेल आईडी लिखता हूँ, और ये दोस्तों ईमेल आईडी वही होनी चाहिए जिससे एसोसिएटेड जो है आपके सारे के सारे mutual funds जो है रजिस्टर्ड हैं। तो मैं यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर कर रहा हूँ। ये मैंने ईमेल आईडी डाल दी है दोस्तों। पैन यहाँ पर ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। हमें एक पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड इसलिए बनाना होगा क्योंकि जो पीडीएफ आएगी उसमें यही पासवर्ड की मदद से हम उसको ओपन कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर जो है पासवर्ड बनाकर डाल देता हूँ। ये हमने पासवर्ड बना दिया है दोस्तों। अब सिंपल सा हमें जो है यहाँ पर सबमिट करना है। ये जो नोट दे रखा है इसको आप आसानी से जो है यहाँ पर पढ़ लीजिए, आपको और ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा। हाल फिलहाल जो है हम इसको यहाँ से सबमिट कर रहे हैं। सबमिट करने के बाद देखिए सक्सेसफुली ये इन दोनों का डेटा हमारी ईमेल आईडी पर चला गया है। यहाँ एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाता है जिसकी मदद से आप अगर मेल नहीं आता है तो उसको चेक कर सकते हैं। अब जो है दोस्तों हम इसको बंद कर देते हैं और अपना मेल ओपन करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये जो हमें मेल आ गया है और हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करके आपको दिखाते हैं, ये यहाँ पर जानकारी आई है। अब मुझे करना क्या है, यहाँ पर जो पीडीएफ है इसको डाउनलोड कर लेना है। मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ या डायरेक्टली आपको यहाँ ओपन करके दिखा देता हूँ। ये पासवर्ड दोनों जगह मांगेगी और ये हाल फिलहाल मुझसे डाउनलोड ही करने का कह रहा है, तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। ये डाउनलोड हो गया है दोस्तों। अब मैं जैसे ही इसको ओपन करूँगा यहाँ पर पासवर्ड लगेगा जो मैंने वहाँ पर क्रिएट किया था।
ये हमने दोस्तों पासवर्ड डाल दिया है और ओपन कर दिया है। अब आप इसको ध्यान से देख सकते हैं, ये दो पेज की डिटेल आई है। ये यहाँ पर हमारी पूरी जानकारी है जो कि ली जाती है और ये कंसोलिडेटेड अकाउंट समरी है दोस्तों आज तक की डेट में। और यहाँ पर हमारे फोलियो नंबर्स दे रखे हैं, जो जो mutual fund में आपने पैसा लगाया है, ये उसका I S I N number है, ये स्कीम का नाम है, किस स्कीम में है, ये उनकी कॉस्ट वैल्यू दे रखी है, ये यूनिट हमने खरीदे हुए हैं, ये एन ए वी डेट्स खरीदे हुए हैं, ये N A V Indian rupees के अकॉर्डिंग, ये मार्केट वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग, और उनका रजिस्ट्रार कौन है, मतलब के फिनटेक किस किस को देखता है, CAMS किसको देखता है, ये इन्वेस्टेड वैल्यू आ रही है और ये हमारा आज तक का मार्केट वैल्यू का जो है दोस्तों डेटा आ रहा है। इसी प्रकार से आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे उसके लोड्स और फी दे रखे हैं कि आपको किस mutual fund के अकॉर्डिंग कब कितना एग्जिट लोड वगैरह पड़ता है, तो ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक आसान सा तरीका अपने कंसोलिडेटेड अकाउंट समरी को देखने का। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि सेबी के द्वारा जो वेबसाइट रन की जाती है वहाँ पर आपका डेटा किस प्रकार से सुरक्षित रखा जाता है और किस प्रकार से ये गवर्नमेंट की नज़र में होता है और सारी डिटेलिंग गवर्नमेंट भी देखती है। आजकल आपने देखा होगा काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस आते हैं और ऐसे ह्यूमर आते हैं कि कुछ जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो नकली पैसा लगा लेते हैं और बाद में वो पैसा दिखता नहीं है, सिर्फ एक नकली नंबर दिख रहा होता है और जब वो उसको विड्रॉ करने के फेस में आते हैं तो पता चलता है कि आपका आपका पैसा तो कभी इन्वेस्ट हुआ ही नहीं था। तो दोस्तों लेकिन ये आप इस वेबसाइट पर जाकर अगर देखेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर देखने के लिए मिलेगा कि आपका पैसा लगा है या नहीं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आया होगा। इस वीडियो को सभी उन लोगों को शेयर कीजिए जो मार्केट में वैल्यू रखते हैं और मार्केट में अपना पैसा इन्वेस्ट कर कर बैठे हुए हैं और आगे भी इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं। इस वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं आपको वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. Thank you.